मैक्सिमम 5 मिनट्स में हम लोगों ने लास्ट टाइम क्या देखा उसका एक क्विक रिवीजन करते हैं। properties of fluid, ठीक है ना, एंड फ्लूइड प्रेशर। और अभी ये सब हम लोगों ने लास्ट टाइम डिस्कस किया है, ठीक है ना। तो बेसिकली fluid mechanics हमने बात किया है बेटा। fluid mechanics क्या है, कोई डेफिनेशन मुझे बता रहा है fluid mechanics का definition? It is the branch of science that deals with the study of behavior of liquid, behavior of fluid. It is the branch of science that deals with the behavior of fluid. और fluid हम लोग यहाँ पे क्या लेंगे बेटा, लिक्विड लेंगे एंड गैस लेंगे। When the fluid is in rest or in motion, जब फ्लूइड स्टैटिक में रहेगा नहीं तो जब मोशन में रहेगा उस वक्त स्टडी करना। ये पहला पॉइंट हम लोगों ने देखा था। फिर हम लोगों ने बेटा फ्लूइड मैकेनिक्स से जनरली हम लोगों ने तीन कैटेगरीज किए थे। रेस्ट, रेस्ट मतलब स्टैटिक हमने बात किया था, ठीक है ना। उसके बाद मोशन, मोशन मतलब डायनामिक होता है। तो इसमें बेटा दो प्रकार होते हैं, काइनेमैटिक्स होता है, इस पर एमसीक्यू आएगा, और एक होता है काइनेटिक्स होता है। स्टैटिक मतलब study when the fluid is in rest. Kinematics और काइनेटिक्स का मतलब क्या है, when the fluid is in motion. और मग याच्यामध्ये डिफरन्स काय आहे, तर फ्लुइड मोशन मध्ये असतं, पण कायनेमॅटिक्स मध्ये फॉर एक्झाम्पल आपण म्हटलं होतं रिव्हर वॉटर, इसमें हम लोग not considering the external forces, not considering the forces at all. Forces हम लोग कंसिडर नहीं करते बेटा, पानी बह रहा है बह रहा है, अच्छी बात है, बात समझ में आ रहा है। पर काइनेटिक्स में नहीं तो हम लोग इसको डायनामिक्स भी बात किया था, हाइड्रोडायनामिक, यहाँ सब हम लोग रिलेटेड हैं, तो इसे हाइड्रोस्टैटिक, हाइड्रोकाइनेमेटिक, हाइड्रोकाइनेटिक्स नहीं तो हाइड्रोडायनामिक्स हम लोग बात कर सकते हैं। तो इसमें बेटा, इसमें क्या है, it is also the study of fluid in motion but when considering the forces, considering the फोर्सेस। मैंने लास्ट टाइम बात किया था आपको। फॉर एग्जाम्पल मैं मैकेनिक्स का यहाँ कंसेप्ट आपको बताऊंगा कि अगर ये समझ लो फ्लोर है, नहीं तो कोई रिजिड बॉडी है, ये रिजिड बॉडी थोड़ी देर में मैंने इसको ऐसे धक्का दिया, मतलब यहाँ पे मैंने फोर्स अप्लाई किया, फोर्स अप्लाई किया बेटा, तो ये रिजिड बॉडी बाद में यहाँ से यहाँ तक आ गया। तो यहाँ पे कौन कौन से फोर्सेस अप्लाई है ये हम लोग कंसिडर कर रहे हैं। मतलब यहाँ पे मैंने एक पुल फोर्स दिया, पुल फोर्स दिया तो इसका कुछ ना कुछ वेट होगा, तो ये भी फोर्स है, इसका कुछ ना कुछ रिएक्शन होगा न्यूटन थर्ड लॉ से, तो ये रिएक्शन कंसिडर किया। यहाँ पे फोर्स ऑफ फ्रिक्शन कंसिडर किया। मतलब हाइड्रोकाइनेटिक्स में नहीं तो हाइड्रोडायनामिक्स में हम लोग फोर्सेस कंसिडर करते हैं, काइनेमेटिक्स में हम लोग फोर्स कंसिडर नहीं करते हैं। मैंने आपको एग्जाम्पल फ्लोइंग वाटर एंड ये पंप का वाटर दिया था, discharge of water from pump, बराबर है। पंप में अलग अलग फोर्सेस, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, सेंट्रीपिटल फोर्स है, ऐसे अलग अलग हम लोग फोर्सेस यूज कर सकते हैं। Is that clear to all of you? ये समझ में आ गया? यहाँ तक हमने लास्ट टाइम देखा था, समझ रहे नक्की?
हो सर।
प्लीज हाँ नहीं मुझे रिप्लाई करते रहो, जिससे हम लोगों का समझ में आता है इंटरेक्शन। नेक्स्ट है, मैंने आपको बता बेटा सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर अभी हम लोग टॉपिक हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं, that is properties of fluid का सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी बेटा विस्कोसिटी। और हम लोग अभी तक क्या है, हम लोग खाली डेफिनेशन याद करते आए, पर अगेन मैं बात कर रहा हूँ इन टर्म्स ऑफ एमसीक्यू। ये एमसीक्यू खाली इसके लिए नहीं है, आप लोग आईआईटी का एग्जाम दोगे, कोई आईएएस का एग्जाम दोगे, गेट का एग्जाम दोगे, तो यहाँ अगर कंसेप्ट अच्छे से है, नहीं तो डिग्री होने के बाद फिर से डिप्लोमा के हम लोगों को टेक्स्ट बुक ढूंढने पड़ते हैं, तो ऐसे नहीं होना चाहिए। तो ये विस्कोसिटी में, और ये प्लीज बात करो, मतलब मुझे ना आपका पढ़ाई का वर्टिकल डेप्थ समझ में आएगा, अगर नहीं है तो हम लोग उसको बढ़ाएंगे, पर आप बात करो, बात समझ में आ रहा है। तो हम लोगों ने types of fluid भी देखा है लास्ट टाइम, एक दो मिनट में इसका रिवीजन करते हैं। types of fluid कितने प्रकार के है बेटा, कोई बता रहा है? एक है आइडियल फ्लूइड और दूसरा है रियल फ्लूइड। मैंने बताया ideal fluid is the imaginary fluid, मतलब not present in actual practice, नावातच दिलेलं आहे। आइडियल फ्लूइड सबसे इंपॉर्टेंट है, this is non compressible. कौन सा भी फ्लूइड है कौन सा भी फ्लूइड है, हवा से एयर रहेगा, तो अगर मैंने इसको कॉम्प्रेस किया तो बेटा कॉम्प्रेस होगा। यहाँ पे अगर वाटर रहेगा तो एक सर्टन लेवल तक वो कॉम्प्रेस होगा, और ये आइडियल फ्लूइड जो है वो नॉन कॉम्प्रेसिबल है, नॉन विस्कस है। नेचर में ऐसा कौन सा भी चीज नहीं है कि जिसको विस्कोसिटी नहीं है, सबको बेटा विस्कोसिटी रहता ही है कुछ ना कुछ। तो ideal fluid comes in this one. Real fluid, real fluid में बेटा बेटा फिर तीन प्रकार आते हैं। एक आता है Newtonian fluid, करेक्ट है, दूसरा है Non Newtonian fluid और तीसरा है ideal plastic. Newtonian fluid, non Newtonian fluid और मेरा तीसरा प्रकार है बेटा आइडियल प्लास्टिक फ्लूइड। तो अभी अच्छे से देखना है कि यहाँ पे बहुत लोगों को ये डेफिनेशन याद है, Newtonian fluid क्या होता है। ये तीनों प्रकार जो है ना ये विस्कोसिटी पे डिपेंड है। ये ऑल are, ये आप लिखते रहो ऐसे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, ये all are depending upon the viscosity. जैसे विस्कोसिटी चेंज होगा ये फ्लूइड का प्रकार बेटा चेंज होता है। तो एक अभी यहाँ एक एमसीक्यू आपका डेवलप हो गया कि ट्रू और फॉल्स के लिए कि <clears throat> viscosity नहीं तो Newtonian fluid नहीं तो types of fluid depends upon the viscosity, true और फॉल्स। तो बेसिकली ये टॉपिक अगर हम लोगों ने टेक्स्ट बुक में देखा तो हम लोगों को ये समझ में नहीं आता है कि ये विस्कोसिटी से रिलेटेड टॉपिक है, ठीक है ना। तो fluids are depends on viscosity, तो हाँ it depends on the viscosity. दूसरा एक प्रकार हो सकता है कि what are the types of Newtonian fluid, म्हणजे आपण नुसतं नाव ऐकलेलं आहे की Newtonian fluid, पण Newtonian fluid काय आहे, इसके प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स क्या है। और समझ लो मिल्क दे दिया, मिल्क न्यूटनियन है या नहीं है, हाँ नहीं तो इसमें से कौन सा कैटेगरी Newtonian fluid में आता है, this is the non Newtonian fluid, तो कौन कौन सा है वो हमें पता होने चाहिए। एमसीक्यू में वैसे एग्जाम्पल्स आपको आएंगे। तीसरा है ideal plastic fluid. Ideal plastic का मतलब क्या होता है, उसका विस्कोसिटी से रिलेशन क्या होता है, यही सब हम लोग अभी एक आने वाले आधे पौने घंटे में बेटा देखने वाले हैं। होप सो आपने ये सब लिख लिया है। लिख स्ट्रेस, ये भी हमने बात किया था। शियर मतलब पैरेलल फोर्स जो हम लोग अप्लाई करते हैं, बाद में ये ऐसा ऐसे होता है, that is known as shear stress. और नथिंग बट शियर स्ट्रेस का फॉर्मूला आपको पता है, F upon A, force upon area. बात समझ में आ रहा आपको? तो शियर स्ट्रेस का फॉर्मूला मेरा ये हो गया।
newton per metre square. तो विस्कोसिटी में शियर स्ट्रेस, जिसे हम लोग अभी टाउ से बात करेंगे, टाउ से, लास्ट टाइम हम लोग क्यू से बात कर रहे थे। और दूसरा है बेटा वेलोसिटी ग्रेडियंट। तो ये क्या है ये भी हम लोग अच्छे से आज देखने वाले हैं। Velocity gradient is nothing but du upon dy। देखो ना, वेलोसिटी ग्रेडियंट मतलब ये आ गया वेलोसिटी, और ग्रेडियंट मतलब शियर रेट होता है ये, तो ये y है, y मतलब है distance, velocity upon distance, this is nothing but velocity gradient. उसका यूनिट वगैरह इस पर भी आपको एमसीक्यू आएंगे, पर मैंने आपको ये क्यों बताया, जब हम लोग बेटा types of fluid देखते हैं तब हमें ये ग्राफ जब प्लॉट करना होता है तो इसे मैं du upon dy बोलूंगा, that is velocity gradient. ये रहेगा, ये डिटेल में देखने वाले हैं। और ये जो है ये मेरा टाउ रहेगा, टाउ बोले तो शियर स्ट्रेस रहेगा। तो शियर स्ट्रेस का तो मतलब आपको समझ में आ गया। तो Newtonian fluid में क्या होता है बेटा, when Newtonian fluid follows the viscosity, ये सबसे इंपॉर्टेंट वर्डिंग है, Newtonian fluid follows viscosity. इसका सिंपल सा मीनिंग मैं आपको बता रहा हूं। Newtonian fluid follows viscosity मतलब यहाँ पे बेटा विस्कोसिटी is constant. देखो दो एमसीक्यू बन गए इधर। In Newtonian fluid viscosity always constant, true और फॉल्स तो ट्रू है, तो कांस्टेंट है, नॉन कांस्टेंट है, इंक्रीजिंग है, डिक्रीजिंग है, और एक एमसीक्यू बन गया, ठीक है। तो in Newtonian fluid viscosity is constant. If viscosity is constant, viscosity is nothing but tau directly proportional to du by dy, हम लोग बात करेंगे उसका। तो in viscosity Newtonian fluid there is a linear change in stress and this is strength, this is nothing but strength, velocity gradient. आपको पता है ना, अभी देखो लीनियरली ये बढ़ेगा बेटा, लीनियरली बढ़ेगा, this is Newtonian fluid. तो मैंने आपको लास्ट टाइम बात किया था, अगर मैंने कौन से भी दो पॉइंट पे स्लोप लिया तो ये जो दो लाइंस है ना, ये lines represent your viscosity, lines represent your velocity gradient, that is viscosity. देखो ना, यहाँ टाउ आएगा, ये डिस्टेंस मतलब टाउ का डिस्टेंस है और ये डिस्टेंस मतलब वेलोसिटी ग्रेडियंट का डिस्टेंस है। तो विस्कोसिटी कहीं भी आप मेजर करो, प्रोपोर्शन में ही रहेगा, that is viscosity is constant. समझ रहेगा? मतलब मैं बात कर रहा हूं स्लोप is constant. देखो ना, ये थीटा है तो ये भी थीटा रहेगा, ये भी थीटा ही रहेगा। समझ लिया तुम्हारा? तो ये सबसे इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको पहला एमसीक्यू इस पर बताया, दूसरा एमसीक्यू इस पर बताया, तीसरा एमसीक्यू अभी आ सकता है। आप में से कोई मुझे बता सकता है बेटा what is the Newtonian fluid जो विस्कोसिटी अप्लाई करता है, मतलब फॉलो करता है, तो उसके एग्जाम्पल्स आप कुछ बता सकते हो? ठीक है, तो थोड़ा सा पढ़ाई करते रहो। इसका फॉर एग्जाम्पल है आपका जनरल वाटर, क्योंकि वाटर पॉजेस विस्कोसिटी। बात समझ में आ रहा है? ऑयल, हनी, बराबर है, गैसोलीन, अल्कोहल, ये सब ना बेटा Newtonian fluid है। तो इस पर ऐसे आपको चार ऑप्शंस आ सकते हैं कि which is not the Newtonian fluid, तो ये चार रहेंगे और बीच में दूसरा Non Newtonian वाला डाल देंगे, तो आपको वो पिकअप करना पड़ेगा। और ऐसे एग्जाम्पल हो सकता है कि which is the Newtonian fluid from this one and all of above, ऐसे भी दे सकते हैं। तो होप सो ये आपको समझ में आया होगा। तो Newtonian fluid आप लोग बेटा लिख लो। अभी नॉन न्यूटन बेटा, Non Newtonian fluid क्या होता है ये मैं आपको बता रहा हूँ। Non Newtonian fluid जो विस्कोसिटी सही तरीके से फॉलो नहीं करते, that is the non Newtonian fluid. Sir तो वाटर कहाँ विस्कोसिटी फॉलो करता है? करता है ना, विस्कोसिटी वो फॉलो करता है, बस इतना है कि उसका विस्कोसिटी नहीं तो उसका विस्कस नेचर कम है। पर जो विस्कोसिटी फॉलो नहीं करते सही तरीके से, ठीक है ना, मतलब यहाँ पे विस्कोसिटी कांस्टेंट नहीं होता है, विस्कोसिटी not constant, viscosity बदलते रहता है, उसी का नेचर, मतलब कभी विस्कोसिटी बढ़ेगा कभी विस्कोसिटी कम होगा, तो उसे हम लोग Non Newtonian fluid बोलते हैं। तो अगेन अगर हम लोग थोड़ा वर्टिकल और डेप्थ में गए तो Non Newtonian fluid देखो, ये अगर ऐसे है, मतलब समझ लो यहाँ से स्टार्ट हो गया और ये ऐसे आ गया, अगर ये ऐसे आ गया तो उसे ना बेटा ये बस पता होना चाहिए इसलिए बता रहा हूँ, this is a dilatant fluid. क्या बोलते हैं उसे? डायलैटेंट बोलते हैं। बेसिकली क्या है, ये स्ट्रेट लाइन नहीं है, मतलब ये नॉन न्यूटनियन है, बराबर है। दूसरी बात मैंने आपको अभी बताया, दो अगर पॉइंट्स हम लोगों ने लिए तो इसका देखो ये जो ग्राफ है, ये जो विस्कोसिटी है, ये बदल रहा है और ये बढ़ रहा है। बढ़ रहा है मतलब शियर स्ट्रेस का वैल्यू ज्यादा है, तो विस्कोसिटी इंक्रीजेस। विस्कोसिटी क्या हो रहा है बेटा आपका, इंक्रीज हो रहा है। तो इसे ना, इसे एक्चुअली नाम है, इसे एक्चुअली टर्म है, शियर बढ़ रहा है ना, शियर स्ट्रेस बढ़ रहा है, तो मैं इसे लिखूंगा शियर थिकनिंग। थिकनिंग, थिकनिंग बोले तो बढ़ रहा है, तो शियर स्ट्रेस बढ़ रहा है। तो यहाँ देखो, यहाँ थीटा अलग रहेगा, यहाँ थीटा अलग रहेगा। तो this is the shear thickening, that is non Newtonian fluid, जो शियर थिकनेस बढ़ रहा है। कहीं कहीं शियर थिकनेस कम होगा तो वो ऐसे होगा। मैंने बात किया था लास्ट टाइम भी आपसे, ये एक फोर्स है, ये एक फोर्स है, तो यहाँ अलग है, ये एक है, ये एक है, तो यहाँ अलग है। देखो ये थीटा अलग है, ये थीटा अलग है। तो इसे ना, इसे शियर थिनिंग बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Shear thinning. ये कंसेप्ट बस पता होना चाहिए। तो यहाँ वेलोसिटी, सॉरी विस्कोसिटी बेटा मेरा कम हो रहा है, यहाँ विस्कोसिटी मेरा कम हो रहा है, ठीक है। तो these are the non Newtonian fluid, these are the non Newtonian fluid. Sir ये Non Newtonian fluid का एग्जाम्पल क्या हो सकता है, कोई बता सकते हो? जिसका विस्कोसिटी बदलते रहता है। तो फॉर एग्जाम्पल हम लोग लिख सकते हैं बटर। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर इस पर फटाक से अफेक्ट करता है। बटर है, उसके बाद ब्लड है, उसके बाद मिल्क है, सब पॉलीमर है। पॉलीमर केमिकल्स जो होते हैं ना, वो पॉलीमर केमिकल्स ये आपके Non Newtonian fluid में आ जाएगा। मड, स्लरी, मड, स्लरी, उसके बाद प्रिंटर इंक। मी हे का ठरवून सगळे शब्द सांगतोय, क्योंकि ऐसे एमसीक्यू वो डेवलप कर सकते हैं कि plastic fluid, ideal plastic fluid. तो ideal plastic fluid जो है, ये ideal plastic fluid बेटा यहाँ से स्टार्ट होता है। अभी बहुत बार ऐसे पूछा जाता है कि ideal plastic fluid यहाँ से ही क्यों स्टार्ट होता है, तो इसका सिंपल सा एग्जाम्पल क्ले। क्ले पता है, बचपन में हम लोग क्ले खेलते थे। साध्या भाषेत सांगायचं तर आपण म्हणूयात की दिवाळीला आपण चकल्या करतो, आई चकल्या करते, तो उसे ये क्ले को हमें ना बेटा डाई में रखना पड़ता है। डाई में रखने के बाद उसे प्रेस करना पड़ता है। जब डाई में रखेंगे, प्रेस करेंगे, तो क्या फटाक से वो क्ले बाहर नहीं आएगा। पहले हमें थोड़ा सा स्ट्रेस देना पड़ता है, वो जीरो से फटाक से नहीं स्टार्ट होता है।
हमें पहले थोड़ा सा स्ट्रेस देना पड़ता है, वो देने के बाद फिर वो क्ले बेटा आएगा बराबर। बात समझ में आ रहा है आपको? तो क्ले है, मराठीत आपण त्याला चकली म्हणूयात, चकली बनवताना जे काय लागतं तो वो हम लोग उसे आइडियल प्लास्टिक में बेटा कंसिडर कर लेंगे। बात समझ, स्लाइम नावाचा एक प्रकार आला, लहान मुलं खेळतात ते, ठीक है। तो आइडियल प्लास्टिक समझ में आ गया आपको। तो अगर ये डायग्राम तीनों में बताना है तो ये तो पुस्तक में दिया ही है, एक ऐसे है और एक ऐसे है, ठीक है। This is Newtonian, this is non Newtonian and this is ideal plastic. Hope so आपको ये सब कंसेप्ट अभी समझ में आ गया होगा। आने वाले आधे घंटे में बेटा हम लोग विस्कोसिटी एंड वेलोसिटी ग्रेडियंट सही तरीके से देखेंगे।